अस्सलाम वालेकुम welcome to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी खमण ढोकला, जो कि बहुत ही Soft और बहुत ही स्पॉन्जी बनेगा। बिल्कुल हमारे मेथड से आप बनाइएगा, बहुत ही जल्दी बनने वाला है और बहुत ही Soft बनने वाला है। तो आइए चलते हैं हम लोग ये रेसिपी बनाने खमण ढोकला की, जो बहुत ही इजी तरीके से बनकर तैयार होगी। हम मेज़रमेंट एकदम बराबर से लेंगे। एक कप जैसे हमने लिया है बेसन तो एक कप हम पानी लेंगे। इसी तरह से हमने एक बाउल में लिया है पानी और एक बाउल में लिया है बेसन। बिल्कुल बराबर लेना है। सबसे पहले एक बड़ा बाउल लेंगे, उसमें हम एक कटोरी में जो पानी लिया है हमने उसको ऐड कर देंगे। अब इसमें हम टू टेबल स्पून के करीब शक्कर ऐड करेंगे। हाफ टी स्पून नमक लिया है, इसको ऐड करेंगे। थोड़ा सा हम हल्दी पाउडर लेंगे। थोड़ा सा हमने हींग ऐड किया है वन पिंच के करीब। हाफ लेमन का रस ऐड किया है हमने। इन सारी चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। देखिए हमारी सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई है। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा बेसन को डालते हुए इसका एक बहुत अच्छा सा फाइन बैटर तैयार करेंगे। बिल्कुल भी लम्स नहीं होने चाहिए। देखिए हमारा बैटर बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब इसको हम ढक के पाँच मिनट के लिए रख देंगे। एक तरफ हम कढ़ाई में पानी ऐड करेंगे। पानी को हल्का सा बॉयल करेंगे और बीच में एक स्टैंड रखेंगे और इसको ढक देंगे गर्म होने के लिए। देखिए अच्छे से पानी में हल्का सा गुनगुनापन हो चुका है। एक तरफ हमारा बैटर भी बिल्कुल रेडी हो चुका है। इसको हल्के से मिक्स करेंगे और इसमें हम वन टेबल स्पून के करीब रिफाइंड ऑयल ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसमें हम बेकिंग सोडा लेंगे। बिल्कुल फ्रेश बेकिंग सोडा लीजिएगा। रखा हुआ सोडा बिल्कुल भी अच्छे से खमीर नहीं उठता है, इसलिए आप बिल्कुल फ्रेश सोडा लीजिएगा। तो बेकिंग सोडा लेना है जो कि मीठा सोडा होता है। इसको डालते ही अच्छे से हल्के हाथों से बिल्कुल फेंट लेंगे। बहुत ही अच्छा, बिल्कुल देखिए ढोकला बहुत ही Soft बनेगा और बहुत ही स्पंजी बनेगा। देखिए कितने अच्छे से ये खमीर उठ गया है। इसको एक तरफ ही फेंटें। तो देखिए अब हमने एक बर्तन ले लिया है जिसमें हमने ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लिया है। अब इसमें हम इसको पलट लेंगे। तो सारे बैटर को अच्छे से हम इसमें ऐड कर देंगे। अब हमने देखिए पानी रखा था, बॉयल हो चुका है हमारा पानी। अब इसमें हम इसको अच्छे से रख देंगे सेफ्टी के साथ और इसको ऊपर से अच्छे से ढक देंगे।
गैस की फ्लेम को हम मीडियम टू स्लो रखेंगे और 30 मिनट के लिए हम इसको ऐसे ही पकने देंगे। देखिए 30 मिनट हो चुका है, बहुत अच्छे से हमारा ढोकला बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब इसको हम एक चाकू से या एक स्टिक से आप चेक कर सकते हैं, बिल्कुल भी गीला नहीं अंदर। देखिए चारों तरफ से अच्छे से ये बिल्कुल अलग भी हो चुका है। अब गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसको निकाल लेते हैं। देखिए चारों तरफ से अपने आप से ही बिल्कुल अलग हो चुका है, क्योंकि बहुत ही अच्छा खमीर उठा था और हमने अच्छे से एक नाइफ की मदद से हम इसको चारों तरफ से अच्छे से अलग कर लेंगे। एक प्लेट में इसको अच्छे से पलट लेंगे। तो देखिए प्लेट को ऐसे रखेंगे और इस टाइप से हल्का सा टैप करेंगे और बिल्कुल अच्छे से ढोकला हमारा निकल जाएगा। देखिए कितने अच्छे से निकला है, बिल्कुल भी बर्तन में भी बिल्कुल नहीं लगा है। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से ढोकला बनकर रेडी हो चुका है। बहुत ही स्पंची बना है। देखिए इसकी जालियां कितनी अच्छी पड़ी हुई हैं। आप बिल्कुल हमारे मेथड से बनाइएगा, बहुत ही अच्छा ढोकला बनेगा और बहुत ही सॉफ्ट। कितनी अच्छी जालियां पड़ी हैं आप देख सकते। अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई हो खमण ढोकला की तो प्लीज़ सब्सक्राइब और शेयर करिएगा ताकि ये रेसिपी सब तक पहुंच सके और सब लोगों को ये बहुत ही आसान रेसिपी बनाने में आसानी रहे और बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाए घर में बहुत ही इजी तरीके से। देखिए हमने इसको कट कर लिया और बहुत ही स्पंची और बहुत ही अच्छे से जालियां पड़ी हैं, आप देख सकते हैं बहुत ही टेस्टी हमारा ढोकला बनकर तैयार है। तो चलिए इस पे बघार लगा लेते हैं। बघार हम लगाते हैं, सबसे पहले एक पैन को हीट कर लेते हैं। इसमें टू टेबल स्पून के करीब ऑयल ऐड करेंगे और इसको अच्छे से हीट करके हम इसमें वन टीस्पून के करीब राई ऐड करेंगे। राई चटकने के बाद हमने इसमें ऐड किया है, हमने चार हरी मिर्च ऐड करी है। इसको अच्छे से घुमा देंगे चारों तरफ से, अच्छे से ये चटक जाएगा। अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। पानी में हल्का सा बॉयल आने देंगे, फिर इसमें हम लेमन ऐड करेंगे। तो इसको हल्का सा दबाते हुए इसका रस का यूज करेंगे। अब इसमें हम चीनी ऐड करेंगे। तो हमने टू टेबल स्पून के करीब चीनी ली है। अब ऊपर से हम इसमें करी पत्ता ऐड करेंगे जिससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। तो ऊपर से हम इसमें बघार लगा देते हैं। तो ऊपर से जब आप डालेंगे तो बहुत ही अच्छा पूरे अंदर तक का इसमें जूसी हो जाएगा ढोकला। तो आप ऐसे ही बघार लगाइएगा जिससे अपना जो ढोकला है ना बहुत ही जूसी बनकर तैयार होता है और बहुत ही टेस्टी बनता है।
अगर आपको ये रेसिपी हमारी पसंद आई हो तो प्लीज़ शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा और अपने फ्रेंड्स को ज़रूर एडवाइस दीजिएगा कि ऐसे ढोकले की रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करें, क्योंकि बहुत ही इजी रेसिपी है और बहुत ही जल्दी बनकर तैयार होती है। तो देखिए हमारा खमण ढोकला रेसिपी बिल्कुल रेडी है। देखने में तो बहुत ही प्यारा लुक लग रहा है, खाने में उससे भी कहीं ज़्यादा अच्छा बना है, क्योंकि अंदर से स्पंची बना है और बहुत ही अच्छे से जूसी बनाया हमने। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ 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 शेयर करिएगा। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।